हम बात कर रहे हैं IEX की। आज के दिन की बात करें तो IEX में बहुत बड़ी गिरावट देखने के लिए मिली हमको, बड़ा सेलिंग प्रेशर देखने के लिए मिला है, 10% के ऊपर की गिरावट पूरे market में हमको सेलिंग देखने के लिए मिली। IEX में भी हमको गैप डाउन ही ओपनिंग देखने के लिए मिली है और हमको बड़ा सेलिंग देखने के लिए मिला है। स्टॉक ने जैसे ही स्टॉक ने अपना एक तगड़ा सपोर्ट जो था 150 का लेवल, इसको भी ब्रेकडाउन किया। गैप डाउन ओपनिंग हुई 160 के ब्रेकडाउन के ब्रेकडाउन करके ही इसमें ओपनिंग देखने के लिए मिली है और उसके बाद हमको लगातार सेलिंग देखने के लिए मिली है। और इस सेलिंग के साथ हम देख सकते हैं स्टॉक ने 154 के सपोर्ट लेवल को ब्रेकडाउन किया, अगेन 150 के सपोर्ट को ब्रेकडाउन किया और अब वो हमको जो क्लोजिंग देखने के लिए मिल रही है 148.50 पर हमको क्लोजिंग देता हुआ नज़र आ रहा है। यहाँ से गिरावट और भी हमको देखने के लिए मिल सकती है IEX में, क्योंकि स्टॉक अपना अब गिरावट में नज़र आ रहा है, बड़ी गिरावट देखने के लिए मिल सकती है। इससे पहले भी हम देख सकते हैं स्टॉक में गिरावट आई थी 140 के लेवल से सपोर्ट लेके स्टॉक ने हमको तेज़ी दिखाई थी। अब इमीडिएट सपोर्ट की बात करते हैं तो 144 का लेवल इमीडिएट सपोर्ट का काम करने वाला है इसको, और इसको भी स्टॉक ब्रेकडाउन करने के चांस नज़र आ रहे हैं। 140 तक का फॉल हमको स्टॉक में देखने के लिए मिल सकता है। 140 के बाद हमको इसमें खेल पलटता हुआ नज़र आ सकता है। 140 के लेवल से हमको रिकवरी देखने के लिए मिल सकती है। तो यहाँ फ्रेश बाइंग के लिए अभी थोड़ा इंतज़ार करना है, स्टॉक को बाउंस बैक होने देना है और बाउंस बैक होकर स्टॉक को सस्टेन होने देना है। उसके बाद फिर यहाँ फ्रेश बाइंग की जा सकती है, लेकिन पहले स्टॉक में रिकवरी आ, थोड़ी आने देना और सस्टेन होने देना है।
अगर आप डीमैट अकाउंट ओपन करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से कर सकते हो।
वीडियो जो एजुकेशन पर्पज़ के लिए कोई बाय और सेल की सलाह नहीं है।